नमस्कार, स्वागत है आप सभी का दूरदर्शन समाचार आप देख रहे हैं और सांकेतिक भाषा के इस खास बुलेटिन को लेकर हाजिर हूं मैं कृतिका और मेरे साथ हैं मेरी सहयोगी मनीषा, जो खबरों को सांकेतिक भाषा के जरिए आप सभी तक पहुंचाएंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस खास बुलेटिन की और सबसे पहले देखेंगे सुबह की सुर्खियां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज रूस दौरे पर होंगे रवाना। सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में लेंगे भाग। राष्ट्रपति पुतिन से भी करेंगे मुलाकात। महाराष्ट्र और झारखंड के दूसरे चरण के अधिसूचना आज होगी जारी। कांग्रेस ने झारखंड के लिए पहली सूची की जारी। वक्फ बिल पर बनी संयुक्त संसदीय समिति की आज फिर होगी बैठक। कल बैठक में संशोधन के स्वरूप को लेकर हुई चर्चा। बढ़ते प्रदूषण के बीच दिल्ली एनसीआर में आज से क्रैप टू होगा लागू। कई जगहों पर एक्यूआई लेवल 300 के पार। सुप्रीम कोर्ट आज नीट यूजी 2024 के फैसले की करेगा समीक्षा। याचिका में की गई न्यायालय के पिछले फैसले को पलटने की मांग। तो ये थी सुबह की सुर्खियां और अब खबरों में विस्तार से बात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से रूस की दो दिवसीय यात्रा पर रवाना होंगे, जहां वो कजान में सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। शिखर सम्मेलन का विषय न्यायपूर्ण वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को मजबूत करना है। शिखर सम्मेलन नेताओं को प्रमुख वैश्विक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान करेगा। इसमें ब्रिक्स द्वारा शुरू की गई पहलों की प्रगति का भी आकलन किया जाएगा। भारत ब्रिक्स का संस्थापक सदस्य है और इसकी स्थापना के बाद से इसकी सभी गतिविधियां, पहलों और प्रतिबद्धताओं में भाग लिया है। दो दिवसीय शिखर सम्मेलन आर्थिक सहयोग को भी मजबूत करेगा। ऊर्जा और खाद्य सुरक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और युवा आदान प्रदान के लिए सहयोग को बढ़ावा देगा। पिछले साल जोहान्सबर्ग शिखर सम्मेलन में ब्रिक्स के पहले विस्तार के बाद ये पहला शिखर सम्मेलन होगा। ये शिखर सम्मेलन आज से शुरू होगा, लेकिन शिखर सम्मेलन का मुख्य दिन कल होगा। प्रधानमंत्री मोदी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ द्विपक्षीय बैठक भी करेंगे। शिखर सम्मेलन के अलावा प्रधानमंत्री के कुछ द्विपक्षीय बैठकों में भाग लेने की भी उम्मीद है।
भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी पर पेट्रोलिंग को लेकर समझौता हुआ है। विदेश सचिव ने इस बात की जानकारी देते हुए बताया कि पिछले कई हफ्तों में हुई चर्चाओं के बाद भारत और चीन के बीच एलएसी पर पेट्रोलिंग को लेकर सहमति बन गई है। चुनाव आयोग महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए आज अधिसूचना जारी करेगा। इसके साथ ही महाराष्ट्र में विधानसभा के लिए नामांकन भी शुरू हो जाएँगे। उनतीस अक्टूबर को नामांकन का आखिरी दिन है और 30 अक्टूबर को नामांकन पत्रों की जाँच की जाएगी। महाराष्ट्र की दो सौ अठासी विधानसभा सीटों के लिए एक चरण में 20 नवंबर को मतदान होगा, जबकि 23 नवंबर को वोटों की गिनती की जाएगी। और वहीं झारखंड में भी विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। झारखंड विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण की 38 सीटों पर चुनाव की अधिसूचना आज जारी होगी और इसी के साथ इन सीटों पर नामांकन प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। इन सीटों पर नामांकन की अंतिम तिथि 29 अक्टूबर निर्धारित की गई है, जबकि 30 अक्टूबर को नामांकन पत्रों की जाँच की जाएगी। साथ ही 1 नवंबर तक नामांकन पत्र वापस लिए जा सकेंगे। आपको बता दें कि इन सभी सीटों पर 20 नवंबर को मतदान होना है। झारखंड में इक्यासी विधानसभा सीटों पर दो चरणों में मतदान होना है। राज्य में पहले चरण का मतदान 13 नवंबर को 43 सीटों पर होगा, तो वहीं वोटों की गिनती 23 नवंबर को होगी। झारखंड में उनतीस हजार पाँच सौ बासठ पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। इसमें 24,520 बूथ ग्रामीण क्षेत्रों में होंगे। राज्य में 2.6 करोड़ मतदाता हैं, जिसमें महिला मतदाता 1.29 करोड़ और पुरुष मतदाता 1.31 करोड़ हैं। और वहीं कांग्रेस ने झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए 21 उम्मीदवारों की अपनी पहली सूची जारी कर दी है। झारखंड सरकार में मंत्री रामेश्वर उरांव लोहरदगा विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे, जबकि पार्टी के वरिष्ठ नेता डॉक्टर अजय कुमार जमशेदपुर पूर्वी सीट से चुनाव लड़ेंगे। राज्य के मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी को उनकी मौजूदा जामताड़ा विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में उतारा गया है। वहीं कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव समिति ने इन नामों पर मोहर लगाई है। दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण के खतरनाक स्तर को देखते हुए ग्रैप दो की पाबंदियाँ आज लागू होंगी। एक्यूआई लेवल 300 से ज्यादा होने पर सीएक्यूएम ने यह आदेश जारी किया है, जिसके तहत आज सुबह 8 बजे से ग्रैप टू लागू होगा। इस आदेश के लागू होते ही दिल्ली एनसीआर में चिन्हित सड़कों पर हर रोज वैक्यूम स्वीपिंग और पानी का छिड़काव करने के लिए निर्देश जारी किए गए हैं।
सीएक्यूएम ने नागरिकों से सार्वजनिक परिवहन का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करने की भी अपील की है। लोगों से तकनीक की मदद लेकर कम भीड़भाड़ वाले रास्तों पर आवाजाही करने की अपील की गई, जबकि सीएनजी, इलेक्ट्रिक बसों और मेट्रो की सर्विस को भी बढ़ाया जाएगा। साथ ही धूल पैदा करने वाली निर्माण गतिविधियों से बचने को भी कहा गया है। वक्फ संशोधन विधेयक 2024 पर बनी संयुक्त संसदीय समिति की आज फिर बैठक बुलाई गई है। इससे पहले बीते कल हुई बैठक में एक बार फिर जोरदार हंगामा हुआ। विपक्षी दल के सांसदों ने सवाल उठाया कि सरकार को इस बिल को जल्दबाजी में लाने की जरूरत क्यों पड़ी। इसके अलावा अलग-अलग प्रतिनिधियों ने मौजूदा वक्फ बिल के स्वरूप पर संशोधन के प्रस्ताव पर कमेटी के सामने अपने विचार प्रस्तुत किए। समिति ने आज भी कुछ स्टेक होल्डर्स को बैठक में बुलाया है। सुप्रीम कोर्ट आज नीट यूजी 2024 के फैसले की समीक्षा करेगा। दाखिल की गई याचिका में न्यायालय के पिछले फैसले को पलटने की मांग की गई है, जिसमें नीट यूजी परीक्षा के दौरान अनियमितताओं में दावों में कोई दम नहीं पाया गया था। आपको बता दें कि उच्च न्यायालय ने राष्ट्रीय एनटीए के प्रशासनिक संचालन के बारे में व्यापक चिंताओं को भी स्वीकार किया था, जो कि नीट यूजी की देखरेख करने वाली संस्था है। तो वहीं इससे पहले सर्वोच्च न्यायालय ने भारत सरकार को एनटीए की पारदर्शिता और प्रभावशीलता की जांच करने और उसे बढ़ाने के लिए एक समिति गठित करने का भी निर्देश दिया था। बात अब वाराणसी की, जहां ज्ञानवापी स्थित वजूखाने का भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा सर्वे कराने की मांग को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में दायर पुनरीक्षण की याचिका पर आज सुनवाई होनी है। इस याचिका पर इससे पहले 2 अक्टूबर को सुनवाई हुई थी, जिसमें हाईकोर्ट ने याचिका राकेश सिंह के अधिवक्ता सौरभ तिवारी को पूर्व में हुए सर्वे की रिपोर्ट दाखिल करने के लिए कहा था। मध्य अंडमान सागर में एक संभावित चक्रवात दाना तेजी से आगे बढ़ रहा है। इस चक्रवात के कल ओडिशा पश्चिम बंगाल के तट से टकराने की संभावना है। इसके कारण 24 और 25 अक्टूबर को ओडिशा में भारी बारिश हो सकती है। चक्रवात दाना के मद्देनजर ओडिशा के बालासोर जिला में प्रशासन अलर्ट मोड पर है। तैयारी को लेकर बालासोर के जिला मजिस्ट्रेट मयूर सूर्यवंशी ने कहा कि चक्रवात से प्रभावित होने की संभावना वाले क्षेत्रों को जल्द खाली कराया जा रहा है। और इसी के साथ फिलहाल सांकेतिक भाषा के इस खास बुलेटिन में मुझे, मेरी सहयोगी मनीषा और हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।